देखो बड़े भईया ओफर्याक स्यादा करते हैं मगर दिल के बहुत अच्छे हैं बड़े भईया बड़े भईया बाभी ठींकशी का ओल किनी गए एए आग सब खे दीनकशी का जोच हुआ है है सबसे पहले आप से मिला रहा हूं आपकी बहु तुम फस गई हो क्या अरे असे कैसे बस सकती हो हमेशा सब इससे ही फसते हैं असने से पहले देखा नहीं था फिर बेरे पास ही चला आता ही है इस कॉमेडी फेस को सीरियस मत कीजिए अंदर जाके दो चाय लिया है अरे लाइए मुझे ओडर देता रहता है तुम तुम तुमारे दोस्त में लवर और उसके बार तुहारे बच्चे खाजाओ मुझे सब खाजाओ परिशान कर रखा इसने सत्या नाशो तेरा बहुत ओवर्याक करता है एए लंग पर सब्साइब आपके वैविए भाई फॉष्ट फॉन आची सब्सक्राइब नुद्छन एटिक रखुए उससे मेरी गाडी वे इस वक पेशेंट की कंडिशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है ट्रीट्मेंट के लिए कम से कम 6 लाग लगें आप फॉरन पैसे का इंटराम कीजिए जे लाग कहां से लाओंगा मैं भाया ट्रीट्मेंट शूरू हो गई आप फिकर मत कीजिए जे लाग कह रहा है थूटो भी बजेगा भाया यह क्या कह रहे हैं मैं हूना यहां पर आप रुकिए आप प्रावडली अनॉंस मिस्टर राम तू भी आवा एसे पी मिस्टर सामी तू भी आव एसे पी अर्य हैपी राम बिल्कुल नहीं प्रेशर होते हुए भी जब शिवा रेटी को हराऊंगा सलाखों के पीछे डालों तब मैं खुश होंगा येस राम जाहे प्रेशर कितना भी हो मैं पीछे नहीं अटना चाहिए शिवा जैसे लोग रा कर दो कर दो कर दो कि अवा जाया है कूछ Eran इस अरे अरे बेता स्कूल आ ना मुझे नहीं चाना अखर्फ और मुझे नहीं जाना बड़ी मुष्किल से तेरे लिए पीस अर्या है ऋप्र निए पीस क्यों भरी मैने थोड़ी का आता पहुंच गया तुम्हारे खिलाफ में कोट में गेस कर दूंगा है ऐसे क्यों फेक दिया तो नहीं तो क्या मेरे बेटे को बिगरता हुआ देखू लगी का बेटा कैसा होना चाहिए मेरे जैसा होना चाहिए जो अंबानी बनने का सपना देखे था तू चीजों का टेंचन ले आप दो चाहिए लाता में अगले दिन फिर आया चाहिए देना चाहिए जाय मस्तिया यह कि वहीं दिन से आ रहा है तो प्यार थेक शब्द बोल दिया तब से जुड़ गया ऐसा कॉन सा शब्द बोल दिया जी फ्लाश बैक देखो कैसे हो बेटा क्या का कैसे हो बेटा यह पूछा है क्या क्या हो मेरे बाब आपने हमेशा मुझे जाननू में जाने के लिए कहा लेकिन कभी कैसे हो बेटा नहीं पूछा है आज आपने मुझे पेटा कहके पुका रहा है तो आज से मैं आपका बेटा और आप मेरे बड़े भाई और तू मेरे पेटे जैसा यह होटेल एक मंदिर है हमारा रिष्टा टूट है आप दोनों रामसीता और मैं लखी यह देखकर बहुत इमोशनली कनेक्ट हो और सोचा कि यह सेंटिमेंटल फेलो है उसके बाद ही पता चला कि मुझे और मेरी पैमिली को अपना कर मेरी बजा रहा है जब उसे भूख लगती है जरा ऊपर देखो मेरी चाई की दुखान उसके लिए रिष्ट्रॉव बन जाता अपने दोस्तों के साथ जब दारूपी नहीं होती है तो यह मार बन जाता है जब भी पैसे की जरूरत होती है तो बैंक बन जाता है ना चाहते हुए भी हमारी तीम की फैमिली चार हो गई और तब से ही अपने प्यार से मुझे मार डाल रहा है उससे कोई भी मिलता है तो ऐ तो निखाट देखे जाएगा निकाल निकाल तो माइगाड नमस्ते सर यह किर्णा था तो मेने पकड़ लिया सर मैं आपके भाई का दोस्त हूं सर तेरी तो भाई का दोस्त है माँ कॉफी कॉफी बनाओ माँ चाय हां पहले चाय बनाओ इसकी तो जलता है राजनीती में कदम रखने वाले हैं शिवा रेड़ी शाला चोर क्या कदम रखेगा खा जाएगा सब गुंडे भी अब राजनीती में घुज जाएंगे उलिश क्या कर रही हैं कुछ भी चाप दे अरे भापरे पांच सो रुपए की रिश्वत नीता पकड़ा गया कॉंस्टिबल चीप वेरी चीप चाय चोरी के पीछे ऐसा है कहा दख तेरे की ची मैंने मंगला पेपर हटा दो यहां से मुझे पढ़ने का मन नहीं कर रहा सुबहें सुबहें पेपर उठा कर देखो तो तूल गया अब इसका क्या फाइदा है क्यूट कितना मसा हो रहा है कि कोली और बंदूग भी फैंक दें यह क्या है दे दिया था पूल जाती हूं बादाम का उपमा पापा के लिए दे आओ मेरे पापा को बादाम का उपमा पसंद है लेगन उनके बेटे को उपमे के अंदर के बादाम पसंद है ठीक वैसा जैसे माहने बनाया बादाम और उपमा अंदर कोई है पापा बादाम वाला उपमा में कोलेस्टरॉल होते हैं वहां रखते हैं तेरे लिए नहीं है पापा वहां वरत क्या है बता वह क्या है ना वीसा किस लिए मेरी का जाने की तमन्ना तुझे पैसे के जरूरत है पैसे की बात नहीं है पापा वीशा के लिए बांक बालन्स दिखाना परता है तेरा मसका पॉलिश मुझे मतलगा पैसे चाहिए तो भाईया से मांग ले वह कमीना क्या पैसा देगा क्या कहा तू निकाली दी आपको कितनी बार काल मैं काली पाई चुपो को यहां से यह तो गया पुलिस वालों की दो नहीं चार आखें होती है हैरी पॉर्टर शेर में बहुत क्रिमिनल्स गूम रहे हैं जाकर उन्हें पकड़ो मेरे दोस्तों को मारने में क्या बहाद हुरी है नहीं आवारा की तरह इधर उधर मटर गश्टी करता रहता घर के काम में हाथ नहीं बटा सकता ऐसे कामों के लिए पैदा नहीं हुआ शरम नहीं आती तुझे आती है ना तुझे फाई बुलाने में तुम दोनों फिर शुरू हो गए तुमसे अच्छे तो वो टॉम एंजेरी है कुछ समय तो मिलकर रहते हैं राम तुम जाओ हरे वाह कितनी मुहबबत है इन दोनों में ये दोनों कब मिलकर रहेंगे अब तो इतने बड़े हो गए हैं ये दोनों फिर भी जगड़ते हैं हैं मजाक में यह दोनों एक दूसरे की टांग खिषते हैं अगर यह मजाक है तो कोई बात नहीं जी लेकिन राम लक्षमार सच मच्छा करने लगे फिर क्या होगा शिवा रेड़ी शिवा रेड़ी शिवा रेड़ी शिवा रेड़ी जमीन का कपजोर 65 मुल्डर की हो एक्स्टॉर्शन ट्रक डीलिंग ऐसे और भी धन्दे हैं पॉलिटीशन से मिलकर करोड़ों रुपए कमाकर तीसरे को बेनामी बनाकर तुम खुझ छिपे हुए बैठे हो और अब राजनीती में आ रहे हो एक एक केस पर सौ कवारेड़ी किया हैं तेरा बचना तो ना मुपन है यू आफ फिनिश्ट तुझ जैसे कमीने कुछ अरे क्या है इस ड्रेस का पावर इस ड्रेस को शरीर पर पहन दे ही मैं खौल गया ब्लड उबल रहा है अरे खुल खौल उटा यह है ओरीजिनल तुमने जो भी अपने माइंड में मुझे बोलने का सोचा होगा मैं बराबर वही बोला ना तुने सब कुछ बराबर का लेकिन एक चोटा सा करेक्शन तुझे जिन्दगी पर जेल में नहीं डालूँगा तुझे नंगा करके बीच सड़क कुट्टे के तरह दोड़ा कर मारते होई स्टेशन ले जाकर गन पॉइंट पर तिरा इन काउंटर कर दूँगा यह हैं ड्रेस पावर यह हैं ड्रेस पावर ऐस इसी तेरी वर्दी की जबान है लेकिन इस वर्दी के ऊपर एक और वर्दी है और उसी वर्दी में है असली ताकत मैं शिवा रेटी यह शपत लेता हूं कि मैं शासन द्वारा निर्मित भारत के इस राच में अपने पूरी इमांदारी और विश्वास से अपने कर्म को करक पहले मंत्री उसके बाद मुख्य मंत्री ये तुम्हें कैसा लगा साला इसके लिए मैं दो साल से गुंडागर्दी छोड़कर अच्छा आदमी बनकर जनता के सेवा कर रहा हूं लोग अच्छा शिवारेडी क्लीन शिवारेडी समझे मुझे सब मुझे सपोर्ट कर रहे हैं म कहता हूं तुम लोग में मुझे सपोर्ट करो ना नहीं तो मरेगा तुम जैसे कितनों को मार सकता है डिपारटमेन में कदम कदम पर तुझे मुझे से मिलेंगे डिपार्टमेंट मिलकर जब बीच रास्ते तुझे कोलियों से भून देंगे ना तब तब आएगा असली मास स्वालाव जत्ता का सिवक शिवा रेंटी किसी को नहीं मार सकता इसे छोड़ने का सोचा था मैं किसी को नहीं मारूँगा मैंने बापु को वादा किया है तू मारेगा मार दे उसे प्लीज नहीं प्लीज यहीं पर ट्रेइदिंग करते हैं उसको उप्यों करने के टाइम आ चुका है मार चल ठीक से निशाना लगा चल मार चल एक की वज़े से तुम सब को मरना पोड़े है वाइज नहीं इस कुछ में राजीव जान देने के लिए मैं तयाद लेकिन इस गुत्ते के हाथ हो मरने से अच्छा है मैं अपने डेमार्टमेंट के इसी ऑफिसर के हाथ हो मरूँ मेरी वज़े से तुम सब लोग इपनी जान रिसमें मठ डालो शूट मी राजीव शूट मी थ्री रे खुँत में दिर घीजु के अट बंधु प्रजेव जहार जा comple कौशिछे मोले to act शुत में गद्धेव इस अर्जेव एक हम व्याजो के देदा आइजु कि अधियों कि अधियों कि सर्विस रिवॉल्वर को क्लीन करते वक्त में स्फेर हो गया बताकर बंद कर दो के कि अधियों कि अधियों कि कूलीष के ट्रेणिंग में टॉप रेंकर डूटी में इसे पीछे शूटिंग रेंज में टॉपर चुटी सी चुतकी पर भी अलटनेस ऐसा ओफिसर्स रिवॉल्वर क्लीन करते वे मर गया जरूर तुम फिक्र मत करो इसका इंसाफ करने कोई ना कोई आई जाओ तो सरूर आएगा ओमाइगा क्या लड़की है क्या क्या लड़की बात कर यार कुछ बूल बचाओ यार इस लड़की में कितनी हिम्मत है और तू है कि डर्पो को जैसी हरकते कर रहा है तू मैं मेरी माँ का इक लौता पेटा हूँ एक भाई है लेकि तो किसी काम का रही है रूपने रहा ओमाइगाड ये इतनी शांत कैसे खड़ी है मुझे तो लगता है भूत नहीं या चुड़ेल होगी टेस्ट करना पड़ेगा अरी ओके मैम अरी ओके सेर्पोट तेरा ओके रख तेरी पैंट की पॉकेट में तुम लोग लिफ को मेंटेम क्यों नहीं करते हैं मेरी बात अलग है लीडिस कितनी डर गई थी मालू आप तो बहुत बहादर हैं आप लखी और यू भावना नहीं और माबाबने नाम भावना रखते हैं क्या कहां पवन कल्यान यह फिल्म बहुत पनी है ना आप रियाक्ट नहीं कर रहे हैं पवन कल्यान पसंद नहीं है क्या इनके लिए तो मैं पागल लिए तो फिर इस सीन पर आपको हसी क्यों नहीं आ रही है? मैं हसी थी. हसी थी? साइलेंट मोड़ों हो रहा है. आप कहते हैं आप पवन कलियान की फैन हैं? और उनके गाने को एंजॉय नहीं कर रही हैं? आपको तो इस वक दान्स करना चाहिए. इन्साइड। ओ, बाकल है. मतलब आप जो पहले हासी थी? वो भी अपने मन में हासी थी. आप लिफ्ट में घंपराई नहीं? आप से हजार गुना ज्यादा घंपराई थी. क्या वो भी? इन्साइड. यह भी पाकल में भी पाकल खूब जमेंगी यह इंसाइड हसना और और मन में डरना कॉंसेप्ट क्या है इस वायर के अंदर क्या है करंड कहां है वायर में दिखाओ मुझे ओ मैं गॉड यह लड़की तो तुझसे भी दुखका तमागेने क्ली लगी हलो कैसे हुआ कहां ओके मैं आ रही हूं क्या हुआ मैंडम मेरी मॉम्मी का एक्सिडेंट हो गया है सेप काटे हुए हाथ कट गया क्या उन्हें ट्रक ने टक्कर मार दी अभी आइसीव में कुल जाए है तेरी मां का एक्सिडेंट हो गया तो तु कैसे रियाक करेगा तो यह होता है रेगुलर रियाक्शन पर वह शाली तो सु-सु-सु करके निकल गए रहे हैं इसलिकने में तो परीजे इसी लगती है लिकिन एक ता मला का तो कि अपने घर में अपने पैसों से ममी डेडी जाने के बाद अपन पार्टी दे रहा है पुलिस वाला क्या गरेगा तो लगी की तरह फिट फूट होने का तो अला कुछ लोग को तो जीने का खाईसा वह ने मालूम अपने अपने साथियों को लेकर मेरे घर आजाओ इमीडियेटली तुम सब लोगों को मैं पार्टी दे रहा हूं अब हम सब फ्रेंड्स हैं है बेड़ जाओ बेड़ आज हम सब लोग फूल एंजोई करने वाले हैं जोई का मतलब क्या होता है आज हम लोफर गेंग को दिखा देंगे वहाँ पर चीप शराब है यहाँ पर कॉसली स्कॉच्च थैंक यू सब पहली बार आ रूपी राओं फॉस्ट टाइम अब भी सा हेलो हाँ तेच में नरू डाल बेमांजी हमेश्टा डिस्को डिस्को करती रहती है ना आज घर पर डिस्को करेंगे दोस्तों को लेकर यहाँ आजा मुजों को थोडारां गुमाके है अना की जैसा चश्मल अलगाते पोको नत मेल सिमलागे अजाओ सारे मूड बनाके अज challenges खोतें अंगी रािसनिए दा चैंस हमकी एंजोइमेंट भॉप, भॉप जार् अब रीता पेज जती होड़ी ? मिब क्या थाखरे जो त्यक्तान ए सुपता बॉप मुझे और बलड़की सामधी किन् 노래 is प्रहुता एंजोटरत रिधी किन्या गये हूं तो हुआ ठान्द किला करें लड़की सारण जित्राल, मैं अबर्मा बोल रहा हूं, तिंचर मस्टाइटरम बेजना. आन्येटरम, चुणा, चुणा, चुणा चुणा, चँणा, चुणाँ, चुणा, थे मस्टाइटरम, चुणा, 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 चुणा अॏ雞, आलो, आईजी साहब? अ GC पाल कॉल मोल रहा है, तुणा कर रहा है तू सो रहा हो औरका थू सबडेंस साब जैल से वाई सोच़ क्या ऐंस नहीं दो तकता क्या हूँ aань कौन बोल रहा है तू और क्या प्राबल्म मैं तुछको नत्रों के सांपे इत्रा को रहा है यहां बहुत कुछ और to जावो choppedula, जाज डे जुआ, जाज अफनिटी पुलिस! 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 अै! 2, 3 … Good morning son. यूरिफॉर्म के पेजदती किये तुमने इस तरह दरू पिकर इन लड़कों के साथ नाज गा रहे थे तुम लोग पुलिस वालों के नाक कड़वा दी तुमने क्यों भाई राम सब क्या है सब तुम ऐसा कुछ बेहुदा काम करोगे यह मैं सोच भी नहीं सकता अब भाई उसाथ में कर जिसने मीडिय के बजाय मुझे फॉन किया आपको समधो तुम्हारा डिपार्ट्मेंट में बहुत अच्छा नाम है उसे यूँ खराम मत करो ठीजी कि अब बहुत पड़ी गत्यक्ति अच्छा मैं पुरूंगा नहीं बस एक बार मेरे हाथे चाड़ा कामेडी करता है चल्वे तुम्हें वीजा के लिए पैसे चाहिए थे ना ये लो दस लाग थैंक्स डाड़ी थैंक्स मुझे नहीं अपने भाईया को बोल आपी जाकर उसे थैंक्स करें तेरे लिए पैसे लिए बोलूँगा तो गोली मार देगा ओ मैं ये पैसे सिर्फ डिपोजिट करने है वीजा मिलते हैं पैसे लोटा देना ना के लिए गर्दन ही ला रहा है पैसे लोटाएगा आपको मेरे में परोसा नहीं है अग्री जो किस दमाने का बैंक है और अगर बैंक लूगने कोई आ है तो अब पहचानो मैं कौन हो बस तुम कौन हो देखा तुमने नहीं पहचाना आप नहीं होगा क्या करें गलती इंसान साही तो होती है ना तुम दोनों क्या खुजर खुजर कर रहे हो तुमारी काबिलियत पर इनको शक है शक है इदार आवे बुड़े तुझे मुझे पर शक है या बुड़ा दर गया बुड़ा दर गया मुझे देखकर सब डर जाते है इसका मदा ही कुछ और है आई लव पटुलो तुम लोग क्यों ख़रे हो तुम भी दरो दर के आगे मेरी जीत में डरो डरो है हाँ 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 है क्वाइश है क्या हो रहा है तु जानती नहीं है जानती हू जी आप लोग चोर है रोबरी कर रहे हैं तो सब मेरा भरोसा कीजिए मैं बहुत ज्यादा डर रही हूं बाई यह डर है ना डर हम अपना कामगर के निकलते पुलिस आ गई तो देख चोटे अब बात मेरे इगो पर आ गई है तु घबराएगी या नहीं देखो तुम्हें कैसे समझाओ कि मैं बहुत घबरा रही हूं तुझे मेरे चेहरे से डर नहीं लग रहा है मास्क पहन रखा है नाजी ठीकसे देखने ही पा रही है ले देख सब को माँ डालूगा कि यह कहां गई मैं काम काम करोगी क्या हां करूंगी जी मेरे लिए सिर्फ एक बार जाओ ना ओकी जी तो फिर डर रही हो तुम्हें डर लग रहा है हम मुझे बचाने के लिए ठांक्स तुम क्या पागल हो उसे परिशान क्यों कर रही थी ठोड़ा सबी रियाक्त नहीं किया तुम लोग सभी चीजोंं के लिए इत्ना ओवर्यक्ट क्यों करते हो तुम नॉर्मल हो लोग इस से पागलपन कहते हैं अरे बापरे तुमारी फैमि तुम्हें ऐसा बनाने वाले साइको का नाम क्या है मेरे पिताजी मिस्टर बीन प्रकाश हाइली सक्सेस्फुल बिजनसमन उनकी लाइस्टाइल उनके तौर तरीके बहुत सिस्टेमाटिक है अनहल्थी फूड को और अनहल्थी बातों को मेरे पापा पसंद नहीं करते जब भ है हमारे घर में घाली देने के हिम्मत की है निकालकी से कुट्य न्यूहारे पपा मेरी भाचा सुनेंगे तौरा में सब कुछ टाइनपर होता है साइलेंटन होतके नॉइस पलीयोशन मेरे पापा पसंद हीगते पाप इस री तुम लोगों की लाइफ में कभी बहुत ज्यादा एंजॉय करने वाला दिन नहीं आया है क्या हमने जब लास्ट बॉल्ल कप जीता था आपने जैसे एंजॉय किया वैसे हमने किया किस ग्रह से आये हो तुम लोग घर पे एंटेटीन्मेंट कैसे होता है एवरी वीकेंड हमारे घर पर एंटेटीन्मेंट प्रोग्राम होता है उस दिन हम सब मिलकर बहुत अस्ते है अरे बहुत हुआ बस कीजिए तुम्हें इस तरह देखकर बहुत हसी आ रही है मैडम कम हसी रुको मैं ब्योश हो जाओंगा हमारे इमोशन्स और हमारी बॉड़ी पर जितना कंट्रोल होगा इस दुनिया पर भी हमारा उतना ही कंट्रोल होगा इस लिए ये बख्वास कॉन देखो खुशी हो या गुस्सा दोनों बाहर आनी चाहिए अगर अंतर रहेंगे तो बहुत खुबसूरत हो थोड़ी भावनाय लाओगी तो और खुबसूरत लगोगी मेरे दिल की भावना को इस भावना तक पहुचा करी रहूंगा जिसको मन चाहे उसे टिकेट देगे त अगर देखी जाए तो शिवा रेटी को टिकेट देने के खिलाप ठीक है ना नमसकार आप सभी को इस शिवा रेटी का हार देख नमसकार पार्टी के लीडर को और दिल्ली से आये हुए सभी को मेरा विशेष नमसकार और इस बार मुझे पार्टी से एमले टिकेट देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ए ने बेख जो आ रहे हैं सभी को मिठाईया बाटो भाई टीके बहुत भाई तेंक यू थ थेंक यू ये तो जबर्दत पर बात को गले में ही रोक ले दिल में जो है उससे दिल में ही छुपा ले उसे बाहर मताने देना अगर बाहर आ गया तो तुम लोगों के कारणा में बाहर निकाल कर तुमारा भविश्चा खराब कर दूंगा कितनों को चिताया मैंने इस मादव शिवारेटी को पार्टी का टिकट कंफर्म है डाट्स फाइनार मैं घर जाकर जब तक टीवी आउन करूंगा तब तक ये निवस पूरे राज्य में फैल जानी चाहिए ओके क्या बोल रहा था बोल अरे बोल ना मुझे टिकेट मिलेगा या नहीं शिवारेटी ये क इसे बात कर रहे हो तुम शिवारेटी कितने मडर किये तुमने कितने अपरन किये तुमने लेकिन तुम पर केस करने की किसी पुलिस वाले के हिम्मत नहीं हुई इतने दमदार निता को टिकेट नहीं देंगे तो फिर किसको अमेले के टिकेट देंगे हम 100% तुमें ही अमेल आप यू थ्री ओल सो राजा तो होंगी कहीं का तुग टिकेट कंपर्ण अब क्या करेगा तुग तेधी इतनी हमत जेल भीजने के बजाए उसे पार्टी का टिकेट देकर असेम्बली मत भीजे सर जैसे मेरी तो बहुत इच्छा है अरे ऐसे लोग तो असेम्बली के बरामदे में भी खदम रखने लायक नहीं है लेकिन क्या कर सकते हैं यह सब पॉलिटिक से विटा उसके खिलाफ कोई मस्बूत सबूत लेकर आओ उसके पॉलिटिकल करियर पर यह नहीं है उसकी रियल लाइफ पर भी फोल स्टॉप लगा दूआ करें देखो बड़े बयाइदा करें अजिलल के बहुत अच्छन बड़े बएया बड़े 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 बढ़ी आप शेकर दिंक पोल में आ एक दिख्षूटेस ब्से पहले आप से मिला रहा हूं आपकी बहुत तुम फस गई हो क्या है अरे आसे कैसे फस सकती हो हमेशा सब इससे ही फसते है फसने से पहले देखा नहीं था फिर मेरे पास ही चलाता ही है इस कॉमेडी फेस को सीरियस मत कीजिये अंदर जाके दो चाय लिया है अरे लाइए ना अरे लाइए ना मुझे और देता रहता है अरे श्राइए खुटो चुटो एंबिलंग को आज अरे आज हो गाडि रोखो घ्राव आज चाहते हुसे मेरी गाड़ी पेप्टाऊं एंबिलंस समझाएगे चल निकाल निकला पोला अच्छा या निकला अच्छा या निकलता या उना ताव है जाते हो इसे पॉन है यह चुप कोई त्वाए इसे चुप करा सकता है मैं मेरे यूं क्यूं मेताया ज्यादा जादा इंतरमा देगे लिए ए मेले को अर्धन जी देखे इस वक पेरिशन की कंडिशन बहुत ज्यादा क्रिटिकल है ट्रीटमेंट के लिए कम से कम छे लाख लेगे आप फारण पैसे का इंतरम कीजिए छे लाख कहां से लाओंगा मैं भया ट्रीटमेंट शूरू हो गई आप फिकर मत कीजिए छे लाख कह रहा है छूटो नहीं बचेगा भया यह क्या कह रहे हैं आप मैं हूँ नहीं आप आप रुखिए आप ओटो गेरी जोग लगे एक बच्चे को M.L.A. साहब ने अस्पताल में भर्ती करवाया है वो बच्चा भी आइस्यू में है इससे बताया है M.L.A. साहब बाहर आ रहे हैं लोगों ने तो मज़ाग बना के रख़ए अब यह कार कहा गई चलिए वो डॉक्तर रुको सर मेरी गार का गई जैसा कि आप देख रहे हैं वो डॉक्तर से बड़े गुस्से में बात कर रहे हैं अगर उस बच्चे को कुछ भी हुआ तो चुप नहीं बैठेंगे और काम से निकालने की बॉनिंग दे रहे है जिसे कि आपने देखा एमेली सहाव इस बारे में बहुत ज्यादा इमोशनल लग रहे हैं मेरे सबर का बांट दूटता जा रहा है वो बच्चा इनका क्या लगता है बेटा या फिर भांजा आगे की जानकारी के लिए हमारा चानल देखते रहे के ओवर तो स्टूडियो हमें आभी आता हूं अरे इतने पैसे कहां से लाये तू वीजा के लिए पापा ने दिये थे डॉक्टर डरने की कोई बात है इस आउट ऑफ देंजर हाँ बड़े भाया छोटू ठीक है उसे कुछ नहीं होगा थो अरे भाया क्या हुआ थो बिटा मुझे बाफ करतो क्या है जिलागा था कि तुम हमारे साथ रह कर आपारा फाइदा उठाने की कोशिश कर लेकिन सिर्ण बेटा कहने पर तुम आहरे परिवार को बचा और यह नहीं सोचाता परिपल्दो मुझे बाफ करतो पाहर जाए कि देख क्या ड्रामा चलना है क्या हुआ लगता है वो क्या लगता है क्या बता मुझे नहीं पता कई पर एक्सिदेंट हुआ था मैंने उठाया कार में डाला और महां से अस्पताल लेकर आया बस इतना ही बता है मुझे अब तक हम उस बच्चे को उनका बेटा समझ बैठे थे लेकिन उससे कोई भी रिष्टा ना होते हुए भी हमारे एमेले गोवर्धन जी उस बच्चे को उपने बेटे जी से कीड कर रहे हैं ऐसे दयावान नेता जी की हमारे देश को अब लोगो ने यह समझा सर इस बात पर मेरी कहानी को लेकर कुछ तो मिसंडिस्टेंडिंग हुई है चाहो तो मैसेज बोल सकता हूं तो मैं बताता हूं वो बच्चा जिंदा है एमेले साब की वजह से अगर यह सही वाक पर नहीं आते तो हमारा चोटू हमारे पीच ना होता ऐसे एमेले के राज्य मैं पैदा हु अगर मैं इतना पॉपिलर लेडर हुआ हूं तो यह सब क्रेडिट मेरे भाई को जाता है आपकी मदद करना मेरा फर्स्तार हाई कमांड से कहां से हाई कमांड से जनता में काफी मश्हूर हो चुके एमेले साहब को पार्टी हाई कमांड ने मंत्रीपत सौफने की घोशना की है और पार्टी ने माधव शिवा रैजी को एमेले टिकेत देने का भी फैसला किया है तुम्हारी वज़े से मुझे मंत्रीपत मिल गया है उस दिन सारा क्रेडित तुमने मुझे दे दिया था जिसने पूरे राज्ची में मुझे पॉपिलर कर दिया आप मज़े कीजिए सर मेरे भाई तुम्हें कोई भी परेशानी आए तो पहला फोन मुझे ही करना और अगर पापा मेरी खौइश पूरी होने वाली है बापा पॉलिटिक्स में कदम रहें संबलकर चलना शुआ ओक्या पापा पकरे के मां कब तक है बनाई की ओट चल चल जट जट अचल जट आट जट अट निचल निचल जट तुम्हारे एसीवी का ना यह है भाई सामने है ओ माई गॉड़ आपका भाई है सर चोड़ हमेशे का बजना जाने दे उसके साथ में लड़की भी है साथ में लड़की है अब आया ना उट पहाड के नीचे आप से चुला रहे हैं चलिये लगी नाम क्या है नाम बोल लखी है लड़की कौन है तुम्हारे साथ मेरी गॉल्फ्रेंड बड़ी मुश्किल से पटाई है अच्छा गॉल्फ्रेंड तुम कहां से आ रहे हो मंदिर जाकर भजन करके वापस आ रहा हूं तू खाएगा क्या तू इसे कब से जानती हो दो थीन मेने से जानती हूं वह तो लगी रहा है तभी तो इतनी रात को इसके साथ घूम रही हो बसे देखने में तो यह चूर लगता है आपको गलक्रमी हो यह सर ओहो रेप करने वाले बिल्कुल ऐसे ही दिखते हैं पता है कल को अगर तुम्हारे साथ कुछ हो गया तो पुलीस क्या ड्रंक एंट्रेव केस रस्पेक्ट दूगा ना सर कभी अकेले में मिलिये ना बहुत रिस्पेक्ट दूगा अच्छा बता काम क्या करता है तो मैं वह एंजिनियर और रहता कहां पर है मेरा एड्रेस मजबूरी है सर इसका युएस जाने का ड्रीम था मेरे लिए आइडिया ड्रॉप कर दिया वापरे वीजा नहीं मिला तो रुक गया तुम्हारे लिए हां लग्की बड़या मेलेज करता है तो वसे अभी काम क्या करता है तो बेरोजगार हूं सर बेरोजगार है तो पैसा कहां से आता तेरे पापा बहुत पैसे वालें का रिटायर ओफिसर इंकम मेरे एक बड़े भाइया भी आता तो भाइया की मेहनत के पैसों से तू इसके साथ मियूंत किसी के भी पैसों से आश्कर आपको क्या आप दे रहें पैसे आप इनके भाइया के बारे में मैं जानते वो भी आपकी तरह पूलिस ओफिसर को यहां हां लेकिन थोड़े से सब्सक्राइं है और मैं में इन केतना हो यह को दो में भाइव और कोर अपने में ठी ऑताए को अपने ना में तोании года छुन। पूछे ना मेरे गर पर हमारे बार में पता नहीं है ना अलो परेशान क्यों कर रहा है तू है लॉकाप में डाल इने सर कितना फाइन चाहिए बता दीजे ना हम देखर चले जाएंगे हम स्टूडेंट्स है सर स्टूड तो वर्मा मुझे कंप्लीट जीटेस चाहिए इस रण लड़की साथ में और इसलिए जोड़ाओं लड़की साथ में तेरे है इसलीए चोड़ाओं अच्छा क्रिमिनल्स को पकड़ो अई पेटी में तो बदलाव आगया इनमी कभाय का क्या पता आपके शेख का टाइम हो गया है सर लेक शेख सर यह क्या थोड़ा सा जोर से बोलेंगे प्लीज मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है आजकल तुम्हारे ब्येवियर में बहुत चेंजिस नजर आ रहे हैं मतलब टाइम पर ठीक तर से खाती नहीं हो घर नहीं आती हो मुझे एक छोटा सा डाउट है कोई तो तुम्हें इंफ्लोइंस कर रहा है कौन है वो लगी है डाड़ी मैं उसे बहुत ज्यादा पसंद करती हूं उसके अलावा मैं और किसी से शादमी करूंगी आपके मन में और कोई सवाल है राड़ी है पूछने के लिए बचा ही क्या है कुछ नहीं है वो दिखता कैसा है दिखने में मेरी तरह डिगनिफाइड तो है ना थू बखवास है भाषा भाषा कैसी है उसकी डीसेंट तो लगती है ना कुट्टे के बच्चे चल फट यहां से डाड़ी मैं अपने दिल की बात कह च करान लीजे ठीक है उसकी मेरी मीटिंग फिक्स करो है हलो लकी क्या कर रहे हो मेरे डाड़ी तुमसे मिलना चाहते हैं तुम जो भी कहते हो सही है लकी एक घंटे बाद आपको ओल्ड सिटी के गोल्डन कैफे में मिलने को बुलाया है यह क्या अपॉइंट्मेंट तो वो मु क्या आपको अपना सासुर जी मान लिया है कंप्लेन आपको है इसलिए आपको मिलने जाना चाहिए हूं भूभी लव स्टोरी शुरू कि यहां का समोसा आपके लिए आपके लिए ओडर करो आइचली यह उस्मान बिस्किट बहुत फीमस है आप यह कीजिए अरे रुको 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 प्रशने किया इतना इंपोर्टल डिसकुशन के लिए यह जगह चुनी है क्यों सासुर्जी यह सुपब प्ले यह आमारी आपस की बाती कोई नहीं सुनेगा एमों दिखाता हूं है वाइं वाइन वाइन और वाइन वैसी सूपर प्लेस निकाना मुर कॉन हो तुम मेरी बेटी की पास 500 क्रोड की दौलत सावेए 10 प्लें दॉन मर्गन उमहारे पास क्या मेरे पास आपके बेटी है यहां पर ठीक है हम सेफ हैं बोला अरे मर्डर वाली जगह पे मीटिंग पिस्की तरी के ताइम ही खराब है कुछ नकुछ उल्टा बुल्टा हो रहा है सासूर जी यहां यह जल्दी बात खतम कर लेते हैं देखिए आपकी बेटी मुझे बहुत पसंद है और आपको सासूर ज छोड़ना मत उसे बग्रो से बग्रो वो दखो वहाँ है ओ माइग गौड यहां तुम जानते हो इसे सारी अटैक मुझ पर हो रहे हैं यह मुझे मारना जाते हैं आज तुसे जिंदा नहीं जाने दूंगा लग्की मेरे साथ मताये वरने ही आपक मार देंगे अलो एक्स्क् आपको जवाब चाहिए जान चाहिए बने जाने जानता ही निए फ़ादें जानता ही निए उसके बारे में जाने बिना उसके साथ सब्सक्राइब। किसलिए लेकिन अब व प्यार तुम्हारी बेटी पर कर दिया इसलिए मैं अपनी दूश्मने तुम पर सिप्ट करता हूं समझो मेरा बदला पूरा हुआ है ये सारे हत्यार रभी इसको दे दो यह हत्यार तुम्हें दो तरह से काम में आएंगे या तो तुम उसे मार डालो या फिर खुद आत्मत्या कर लो इसलिए कि तुम उसकी हरकतों को अपनी आखों से देख नहीं पाओगे यह चलो रहे काम हो गया भावाव डाड़ी यह क्या बेस बनाया है और चिल्ला क्यों रहे है लकी ने आपको भी बदल दिया है ना मजा आया ना मुझे इस तरह देखकर तुम चिड़ा रही हो ना मुझे उसका इंट्रोडेक्शन तो बहुत ही भैंक कर था मैं तुमारी वाशन शुचा करा रहा हूं सुन बेटी लकी को मारने के लिए एक बंदा अपना घर बार फोड़कर उसे ढूंड रहा है और मैं उससे मिलने आया हूं यह जानकर वह मेरी जान के पीछे ही पड़ गया था रहे बापरे मौत से नाता खत्रा है पर इससे नाता तो मौत से भ बहार निग्ला कि प्यार करती हूँ डाड़ी तुम पाट टू तुम से पहले भी पाट बाट वन ए एक लड़की से प्यार करकर दहें के बाद तुम्हें फसाया मैं अलरेड़ी जानती हूं लकी ने बताया आलरे बताया है हमे वही किया है वैज सफूलश्य धूम ऑन तू टू ऐसा कुछ भी नहीं है दोनों की सेटिंग नहीं हुई खेल खतम दुकान बन चाप्टर क्लोस अगर मैं उससे प्यार करते करते आपकी बेटी से प्यार करता तो गलत क्या कहते हो स्वीटी तुम जो कहते हो वही सही है लटी अरे फसा रहा है तुम यह इसमें फसाना क्या आप ही तो कहते हैं ना हमारे घर का नौकर अगर हमारे घर पर काम करें और किसी और के घर में भी काम करें तो गलत है लेकिन अगर किसी और के घर का काम छोड़कर में नौकरी करता है तो गलत है उपर से आप कहते हैं कि एक्सपीरियंस भी होता है तो वही एक्सपीरियंस मे तो इंकार के लिए only one one reason बताता हूं क्यों रहे तुम दोरों प्यार करते हो ये बात मुझे कैसे बता चली सोचा तुमने ये बताओ एक लड़की अगर एक लड़के से प्यार करें तुसके पैरेंट्स को कौन बताता है दुश्मन लोग एनिमीज लेकिन इसके घर में इसके भाइया ने मुझे फोन किया येस उसने खुद फोन करके कहा सुनिये जी आपकी बेटी एक लोफर के साथ घुम रहे है उसे बचा कर रखो और जानती हो इसकी ये वैल्यू है अपने घर में बाइया ने ये सब कहा तो जाकर पूछो पूछो ना वह दूपूर्ज देता अपने भाइया से कहो कि मुझे फोन करें और कहें कि आपकी बेटी के रिए मेरा भाई नंबर वन चॉइस है उसके बाद बात करेंगे लिए यूफू पॉफेक्ट रिजन दा ससुल जी है भावना के पापा को तुने फोन किया था क्यों तुझे घर से बहार निकाल दिया क्या कोई कुछ कहें और प्यार टूट जाये तो इस प्यार का फायदा क्या हां एय, मेरे प्यार के बारे में बोलने वाला तू कॉं होता है कह रहे, तूने मेरे आई जी को फोन करके, मेरा गारा कारेक्टर छोटा गया था मैंने तो तेरा कारेक्टर मशूर कर दिया मैंने तुछे कहा था न कि पॉलीस के हाथे मत चड़ना कैसी बज़ाई तेरी ओ अब सारा कनेक्शन समझ में आ गया बेसिकली तेरे प्यार का प्रिक आफ हो गया ना इसलिए मेरा प्यार देखकर जलन होती है तुझे यह क्या पकबास कर रहा है माई यूर लाइज तेरी परसनल बातों के बारे में बात करूं तो तुझे घुसा आता है न उतना ही घुसा मुझे भी आता है मैंने उन्हें बताया मेरी इज़त खराब ना इसलिए बताया तुझ मेरे पास रहता है अगर कल को कुछ उंच नीच हुई तो वो मेरे पास आएंगे और कहेंगे एक पोलीस वाला होकर मैं अपने भाई को कंट्रोल ही कर पाया तो पूरे शहर को क्या कंट्रोल करूंगा मै मैं ऐसा कभी नहीं होने दुबार इसलिए मैंने खुद फोन करके बताया मेरा भाई खैर जिम्मेदार है रास्ते का लोफर है अचानक मेरे बारे में इतना रिस्पॉंसिबल कब से हो गया पे तू ओ सब भूल गया या दिला तुझे वीजा के लिए तुझे 10 लाख रुप इमानदारी परोंगली मत उठाव उठाव तुने वो पैसे रिश्वत लेकर नहीं कमाए हैं इसकी क्या गैरेंटी तुने मेरी क्लफर्ट को कुछ नहीं कर रहे हो जाटी एप हो एक शाट नहीं का मुछ ठीबना का मुछ उचा वोड़ा शांत हो जाओ पोलना जिन्दगी में कभी मेरी माने मुझ पर हाथ नहीं उठाया और आज इसकी वज़े से मारा है मुझे छोड़ूंगा नहीं जब तक उसे सबहता ना सिखाऊं चैन से नहीं बैठूंगा चाहे उसके लिए कोई पी कतम उठाना पड़े वक्त का खेल भी क्या खेल है एक मौके के लिए तीनों ही गजार कर रहे थे भाईया से बगला लेने के लिए लखी है शिवा रिट्टी को अरेस्ट करने के लिए राम और नॉमिनेशन भरने के लिए शिवा रिट्टी इनका क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा कि इसमें शिवा रेड़ी की पूरी कुंडली है सबूत के साथ उसे अरेश्ट कर सकते हो इसी फाइल की वज़े से मेरा बेटा मारा गया मेरी नजर में कोई भरोसे मन नहीं था लेकिन मैं आज तुम पर भरोसा कर रहा हूं शिवा रेड़ी को अरेश्ट करोगे तो मुझे ल तुम मैं बहुत घट से विटा शिवा रेड़ी पर यतिने केस और सब के सबूत भी है वो नॉमिनेशन भी नहीं भर सकता उसे भरने भी मत दो उसकी आखों के सामने ही यह सब ले जाकर कलेक्टर की टेबल पर रख दो हलो शिवा रेड़ी अब तुम्हारा राहुकाल शुरू हो चुका है तुम कभी मेरे चेले रहे हो इसलिए यह बता रहा हूं वो एसीपी सबूतों के साथ कलेक्टर ओफिस पोच रहा है अब नमस्ते शिवा रिड़ी भाई वह इसी पी राम है ना उसके कलेक्टर ओफिस तक रोचने से पहले उसको अपन उसको खलास कर दियेंगा अब अब कर दो कि पर चला के बड़ा है अब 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 होई पंडर ने फोन किया क्या तो पर नहीं क्या वाई है ंघ में हम मीं अधा परको आम्याट को फिछोऊ-चला बे conception कि चलांगोARI श्रस कर दो श्रस ने वाई इस चोट से उसकी नोकरी फिनिश यह सुर ब्रेकिंग नियोजु जीप को खोकर हेलो हेलो कहकर भागता हुआ एसेपी अपनी गाड़ी को बचा नहीं पाया एसेपी करेंगे जाँ स्टाप आईसे अपनों को छोड़ेंगा ने मुझे बॉट जाँ लग रहा है करेंगे जाँ रहा है इक करेंगे जाँ लग जाँ यह सहा जाँ लग जाँ यह कर दिए अच्छु हमस्के तो लग वाइ कि पॉल्ड था कि बच्प हो जाँ क्याँ कि अपक हुल आई कि अवल कर रहें हो दो कर दो है वो स्टूर्ण हैं तो पिंद कुछ। ओ मैई गॉड़, लुट्टी, ये लोग दुटी कर दुटी तक कर वे ये विर्ण वाइब दोनों जलके राग होगा हुए। कर दो कर रहे ला है इधर मर्डर हों एला है चल निकाल देखा अपने काइसा उड़ा है गाड़ी को बेकार भे परेचानमा तो चल जा बेटा जल्दी गाड़ी निकालो भाही का जुलूस निकल रहे ला है कर दो क्या है गोचे मारना चाहता था अब यख मारना चाहता था उज़े जो चोला बंडुज्यच रकारत जुचे करोगे तुम्हारी तूम्लय्ट्र कर मार राधा था अरे यार एसी मिरां की गाड़ी में तेरे को बेट ने बोला जिसे आपन मारना चालता है वो तू नहीं है संधिया जेवा लगता है आपन की बात यह समझ गया आपना मेरे भाईया को मानना चाहते थे भाईया कुल मार जिवा लिएक भाईया को सुवा आपन चाहते थे दोड़ुभाईया जिवारे हिड्ड़ुद्ञे भीते सकते आपने भाईया नेने पूले जोरुद्ञे इसने एंब मेर जिवारे इन्ड़ुद्ञे को बात यह से को हर्णिया अब दोगों पूद कर नबाई ने ने कहा है ये शिवारे ने अब खूआो पねअ away कि अगर के वे भों हो फिर ये फिर कि पक के ही जाक और येए वे है कि अ मेरे भाईजा को मारना चाहता है ना तू सुष्च मेरे वह नौमिनेशन बढ़नी गश्च देघर के लिए नौमिनेशन मैं तू नौमिनेशन बढ़ने के लिए जा रहा था है मेरे नौमिनेशन है एक लोगा रहा है कर वए वपन्होच्ट lending जाग इंवा अवाग Hersh कि पएल नहों कर दो! तो कर दो एंडतों कि वषऑे! है पन्हों मोट इंधने हमाय सिड्यार कासा भागा! जब जो जब लेगा लेगा जड़ी आफा जड़ी आफा से जड़ी आफा है जल जल दी फुरा दाशा आफा लेगा कर सिर्ट कर दो कर दो और तो अज़्युँँज नीया है यह ज़्योड़ दो मैं ज़्युटे मैं ज़्युटे मैं बहुतं। कोल दो अफाल गुळिक्ट? तो भीजिकन भीजिक्ट, मैं तुम्हे कहता है? गोल नंहीं नों भीजिक्न, कहते हैं दो मेंन दो कमते हैं दो एए मेरे भाइया को कुछ नहीं हुआ इसलिए तुझे मार नहीं रहा हूं मैं बच गया तू मैं तुझे नहीं छड़ूँगा एए तू आर फिनिश्ट मेरे भाइया को मारने की सोच से ही तेरी जिंदगी उल्टी लटक गई है और तुम मुझे दम की दे रहा है इस बार पैरों से लटका है तू अगली बार गले से तो जितना असान समझ रहा उतना आछाen नहीं है तूने खलत ही कर दिया साले मेरे बारे में तू पूरी तरह नहीं जानता यहां अब कुछ मत बَّोल अपने बारे में मुझे बताकर और मेरे बारे में चानकर कोई रेस शुरू मत कर रखार क्यूंकि रेस के खोड़ों पर लगाम लगी होती है लेकिन मैं बे लगाओंगा मैं बे लगाओंगा नाइस मीटिंग यू मिस्टर माधव शिवा रेड़ी आएम लक्षमन प्रसाद मगर यह नाम सुनते ही मेरा दिमाग खुंचाता है कॉल मी लग्डे जास्ट लग्डे जास्ट लग्डे शिवा रेड़ी का नॉमिनेशन में शिवा रेड़ी पर इसे कुम्नाम विक्ती ने अटैक किया और शेहर के बाहर पीट कर फेगए राजनीती में आया है तब राजनीती तेरे बाप की जायदाद है क्या मंत्री बनना मेरे बेटे का सपना है और वो पूरा होगा अगर इस शहर से तुम्हें प्यार है तो मुझे यहां से वापस भेज़ दो नहीं तो यहां भूचाल आ जाएगा आज ही एक की बली चढ़ा कर और दूसरी बली यहां चड़ेगी मेरे बेटे पर हाथ उठाने मेले को ढूड़ो कौन था वो ससुर कनाती चिचिप तुम्हारी नजरों के सामने वो पुलिस की जीप लेकर चला गया और तुम खड़े-खड़े देखते रहे तुम तो शीवारेडी की खड़िया-खड़ बात करते हैं नहीं छोड़ूगा सर जीप और फाइल की वज़े से शीवारेडी सलाखों के पीछे नहीं जा पाया और जिसकी वज़े से मेरी बेज़ती हुई मैं कसम खाता हूं मैं उससे नहीं छोड़ूगा मुझे अब वर्दी की कसम सर वर्मा सिटीगे सभी सीसी कैमरा लिए होलो फुल्म जारी सर सर् सथ झीप स्वारेडी की आदमी ले जा सकते हैं यह उनोगों का काम नहीं होगा शिवारेडि यह रिष्ट होने वाला यह बात किसी को नहीं पता थी , यह इतनम का काम है जो न सbभी गलती है में बहुत बदी गटी कर दी सिर्फ हमारी जीफ ह पर नहीं गई वर्मा एक सिंसिर ऑफिसर के उमीद एक बाप का पीटे पर भरोसा सब गया कि यह जीप तो हमारी जान देलीग तेरा भाई सीटीवी केमरे की फूटेज चेक कर रहा है वकड़े करे तो क्या होगा तुझे क्या होगा शीवरादी का पाप शहर में आ गया है वो उसे पारने के लिए दूण रहा है जिसने उसके बेटे को बुर्तिरे से पीटा उसे हमें मैं तो खुद उससे मिलने जा रहा हूं कहीं ना कहीं तो मिलेगा उसकी पली का समय आ गया है जाओ ढूड़ो ढूड़ो उसे उसकी जरूरत नहीं है तुम्हारे बेटे को मैं नहीं मारा है सोचा आपसे आकर बात करें कि आपको मैं अपनी कहानी बताता हूं सर मेरे बाबाब के हम दो बेटे हैं मैं और मेरे भाई हैं हम दोनों के बीच बच्पन से एक पल भी नहीं जमती थी हार वाक्त इक दुसरे से जगडा करते थे जैसे एक ही गर में यह दुसरे के दुश्मन जन्मेया एक रोज जगडा थोड़ा सा पर्सनल नहीं है उसने मेरे प्यार को तोड़ने की कोशिश की परताश्ट नहीं कर पाया मेंटल हो गया सर प्यार से बाद इगो पर आ गई मैंने फैसला कर लिया चाहे कुछ भी हो उसे उसकी नोकरी से अलग करना है और इसलिए उसकी जीप किस ने किया क्योंकि या कुछ समझ में नहीं आ रहा था सर लेकिन बचने की बाद पता चला कि वो मुझे नहीं बल्कि मेरे भाईया को मारने के लिए आयते हैं फिर क्या सर मेरा माइंड पूरी तरह प्लैंक हो गया मेरा बलड कितने हजार किलोमेटर की स्पीड से दोड़ रहा था मुझे खुद नहीं पता उस वक्त भाईया पर जो गुसा था उनसे बदला लेना था ये कुछ समझ में नहीं आ रहा था बस एक चीज दिमाग में या उटाया मेरी तो भाईया से बंती नहीं थी तो मैंने ऐसा रिया किया क्यों मैं आपके बीटे को मारने माला था हजीब बात है पताए क्यों हुआ हमारे कून के अंदर मैजी की कुछ और है इतने दिनों से मेरी और भया की बंती क्यू नहीं बंती क्यू नहीं यही सोचता था मैं हम्म दोनों की कुपकी बन गई थी सर हमारे बीज्जो जगडे हुए वही हमारा प्यार आपको मैं यह सब इसलिए बता रहा हूं ताकि आप मेरे बारे में अच्छी तरह जान सके इन सारे जगड़ों को यही रोग दीजिए आप मुझे मेरे भाईया को या मेरी फैमिली को तंग मत कीजिए नो सर मैं कोई वार्निंग देने नहीं आया हूं बस इतना कहने आया हूं कि हम सब खुश रहें ओके अब यही बात अगर मैं आपके बेटे से कहूं तो उसे कुछ समझ में नहीं आएगा अभी गुस्से में होगा ना पर आप आपको बेटे के पिटने का दुख है ना आप सम समझ पाता है रोग दीजिए अब यह सब अपने बेटे को समझाइए चलता हूं है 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 मेरे माबाप के हम दो बेटे हैं एक मर भी गया तो कोई बात नहीं आपके पास सिर्फ एक है उम्मीद करता हूं आप समझ गया होंगे हाँ आप जाए ना अब आप उसके बड़ा विलन देखा ना नाम सुनते इसकी बैट की लियो गई और इसे निए तो घर जाकर उसकी ले रहा था तेरे पर कांव से आगई रही नहीं तुम जैसे दोस्तों तो हिम्मत आ जाती है नहीं अब्र और उपर से जीप किसने चुराई उसकी तलाश में लगा हुआ है वो राम भाईया को मारना चाहता है तो कितने सिंसियर ऑफिसर होंगे रिस्पेक्ट दे उने तक तो वह साला काली राम था अब यह साला क्या है वह जेट है मेरे उनको रिस्पेक्ट दे के बुलाबें अच है गरेलू प्रोब्लम है बहुत सेंसिटिव है हम तो उसके हाथ नहीं लगने वाले है अगर उसकी लाइफ सेट कर दीना तो अटोमाटिकली हम इस प्रोब्लम से बाहर निकल जाएंगे पहले तो उसने बढ़ाई बढ़ाई करके अपना बच्पन बरबाद कर दिया अब ड कॉलेज के जमाने में भाईया श्वेता नाम की लड़की से प्यार करते थे कोई गाइडेंस नहीं मिला तो कई साल ऐसे ही बरबाद करते हैं फाइनली वैलेंटाइन स्टेपर उसे प्रपोस करने करते हैं लेकन उनकी किसमत भूटी थी वहाँ पर भी मैं ही टकरा गया यह रखो यह लव यू ची इडियट पसंद नहीं है तो फूल वापस दे दो ना यह क्या इधर दे नो टुमाइल लव बट यस टुमाइफ फ्लावर एका श्वेता क्या कहा मेरे भाई ने वो तुम्हारा भाई था यह हेरो मत्ती कर रहा था कुछ जगलत का तुम्हें आयल लगाए तो मैं एक सेट भी कर लेती तो अब अभी तुम्हारा भाई आयला भी कहके गया है अगर तुम से शादी करके तुम्हारे कर जाओंगी तो वो लफंगा रोज मिलेगा मुझे कित्ती प्राबलम होगी भूल जाओ मुझे उस जगा तेरा भाईया क्या वोई भी होत बच गई बी पॉजिटिव नेगेटिव बाते मुझे और लखी को पसंद नहीं है अलेकि प्यार में तुम्हार क्रिपिट्टोस कर देते हो ओए बहले जाकर श्वता को दूड़ो स्वीटी लखी वो लुग श्वता को डूनने में लगे तब तक थोड़ा रोमान्स हो जा है अब बोले तो हम उसे पहुत के घाट उतारे भाई यह खुद अपना बद्ला लेगा कि अपने जैसा कहा था शहर के सारे से सी टीवी कमेरा के फोटेज चेक ही है सर हमारी गाड़ी जूह से सांटा कुछ तक गए उसके बाद बांडरा में जाकर रुकी सर वहां पर तीन लोगों को उतारकर गाड़ी आगे चली गई सर फिर वो तीनों चाय की टफरी पर गए सर जी सर दो दिन पहले चौदा तारिक को 2548 नंबर की गाड़ी से तीन लोग तुमारे टफरी पर आया थे उनके बारे में जानते हो उस दिन तो बहुत लोग आया थे सर उनने पैचान सकते हो कि है हां शाय कान थे एई कान थे बलो अशाब ये कोई पुलिस टेशन नहीं है र कारी नंबर 2548 पुलिस की जीब थी 2548 पुलिस की जीब थी पंगलवार के दिन भारा बजे तीन लोग तुमारी टप्री पर आये थे तो तीन लोग थे हां वो लोग वहां बेटे थे मैं यहां बेटा था उसमें से एक ने चाय मंगाई और दूसर ने काफी मंगाई उन दोन मुझे और मार तभी तो पुलिस वाला लगेगा है कितना जाहिए जब मुझे एक लाग दोगे तो वो लोग का मैं बताऊंगा दो लाग दोगे तो उनके अटे पे मैं खुद लेकर जाऊंगा तुमें तीसरा पंपर ओफर तीन लाग दोगे ना तो वो जीब पे यही लेक लाग रहूँगा अब यहां तुम्हारे बहिया की लावट का अड्रेस मिल गया वह सास्त्री नगर में रहती है जाओ उसे किर्णाप कर लो लखी या तो तुम उसे मार डालो या फिर खुद आत्मत्या कर लो यह क्या चल रहा है जी भावना के प्यार की वज़े से तुम भावनाओं में क्यों महरे हो अरे वहाँ भावना की वहाँ आ गई तुम भी प्लीज सिट आउन एक पैग लगाओ बताता हूं यह सब क्या कर रहे हैं अब कोई पीना नहीं चोड़िये एसे चोड़िये ने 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 इडिये यह क्या पागलपन है तुम दोनों यह कियो तुम लग मेरे साथ अन्याइए और भाहटँ लोग मर्ते नहीं है ल्ता मारते हैं फाटो तो फिर लकी को मार्भ डालो अपके प्रॉब्लम सॉल्व लकी मामा Comes कि व firmly अ मुझे तो बहुत डर लग रहा है लगी दरों मत मैं हूँ ना अच्छा लग रहा है लगी सच में तुम्हारे भया मुझसे इतना फ्यार करते हैं अगर नहीं करते तो इतने सारे रिष्टों को ठुक रहा थे मुझे भी रिष्टत बिलकुर पसंद नहीं था सवरतस्ति मेरे शादी करवा रहे थे मुझे तो भूलर के पसंद नहीं है तुम्हारे कहने पर ही तो पलीस ऑफिसर बन गए है तो पसंद तो है तो तुम्हारे मन की बात बढ़ ली तू पर चलो लेकिन चलू तो चलू कहा से इस तरह एक ओ माइ गोड्ट करेक्ट नाइप बेंटी मारी से सुरजी पाइरिंग क्यों रोग दी, बॉलेट्स कातम हो गए तो भागो लेकिन क्यों यह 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 बी उस पत्मास की हेल्प कर रहा है पको इसे बारो इसे इसे छोड़ना मत जान चाहिए जान चाहिए जान चाहिए जान चाहिए तो मिर भागिया ना जान चाहिए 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 तुम्हारे गर के बाहर इतनी गाड़ियां क्यों खड़ी है अलो भाईया एसी पी है पापड़ बेचने वाले जोड़ी है जोज इतनी गाड़ियां खड़ी रहती है अरे रुक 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 कहां गया था तो तेरा फोन भी ओफ है वो छोड़ो मुझे बताओ यहां इतनी गाड़िया क्यों लड़की वाले आये हैं मेरी पर्मिशन के बिना लड़की वाले क्यों बलाया तुमने नहीं भाईया के लिए लड़की को रेजेक्ट कर देंगे दोनो हां तो पंडी जी बताइए देखिए अगले महिने की बीस तारिक को बहुत ही दिव्यम हुरत है मेरे लिए ओके है मेरे लिए ओके नहीं है मैं इस घर का मेंबर हूं या नहीं मुझे बताए बिना रिष्टा कैसे तैकिया अब मेरा क्या होगा यह मेरा छोटा बेटा है ओ अच्छा तो वह हो नार छोटे तुम्ही हो तुम्हारे बारे में समने बता है कि खोटे सिंगे तुम्हारे बारे में समने बता है जिसकी घर में अच्छी मालिश हो दिये वह तुम्ही हो अरे क्या कर रही हो इसकी बात का बुराउंत बानो तुम अपनी लाठी की मालिश ज और मैं उनकी होने वाली बीवी हूँ इसको सच कैसे बताऊंगा मैं कुछ नहीं सुनना चाहती मैं ACP की बनके रहूंगी तुम क्या करोगी मुझे नहीं बता जैसे मेरीशादी तूदफवाई बैसे अपने प्रयाकिशादी तुगाओंगे और मेरी चादीकि उनसे घरपाओगे को के से भेज़ शे पाकूप में! एए! शे पाका तो यग! कुमने कुल कुल! आरे! चाहो तो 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 तो! एए! देगने देटा! तुम्हारे ओश उडाने की इंतजार में थी जैसे तुम मेरे हाथों में हो क्या वैसे ही मैं तुम्हारे दिल में हूँ मेरे वालट में भी तमिया किते क्यूट लगा है ना एक तरफ यह जो मेरे लिए भाग आई शादी के मंदप से दूसरी तरफ आई जी की बेटी जो मेरे लिए बैठी है मंदप में वर मा मेरी समझ में नहीं आरा क्या करूं मैं बताता हूं यह प्यार बहुत पुराना है इसे कट नहीं कर सकते आई जी क इतना आसान लगता है आसान है सर हर घर में काम बिगाड़ने वाला एक इंसान जरूर होता है वही इंसान आपका भी रिष्टा तुरवाएगा वह कौन मेरा भाई हाँ सर वही ये काम कर सकता है सर जल्दी से जाकर उसके पैर पकाल जिए अब तक उसने मुझसे मदद मांगी ह है और तुछाता अब मैं जाऊ उसके पास मजबूरी में गदे को भी बाब मनाना पड़ता है सर मतलब मेरा भाही गधा है हां पहली बार के बाब कहीं कि bite मेरा बाई गदा है चोटा बाई गदा है तो बड़ा बाई क्या हुआ हाँ आप सब ठीक है सर सर मैंने सारी बाते क्लियर कर लिए आप कंफर्म कर लीजे क्या फुली किस्मत मेरी इसके पास आना पड़ा तुझे जो समझाए गया ना बस वही कर मतलब क्या करूं तुझे अपना फर्ज निभाने का माका मिला है उसका फाइदा हो तेरी साफ साफ कह दे तुझे मेरी हल्प चाहिए तुने जो कपड़े पहने हैं जूते पहने वह सब मैंने जरूरत भी तेरी इसलिए तो कह रहा हूं अपना फर्ज निभा बार्निंग नही हाँ क्यों यहाँ है है ऑच्छा मेरी और आए जी की बेटी का रिष्टाइ मेरे भाई मेरे जोड़ता हूं मेरा रिष्टा तुडवा दे कैसे भी हो मेरा यह से निकाल है क्या हुआ है क्या हुआ मैं अस्पताल कैसे पहुंचे लेट जाओ लेट होगे तो ही काम होगा हेलो आम ली डॉक्तर बली मलेशा रिटन क्या को समझ नहीं आ रहा है I'm key, lucky. मैं जो कहूंगा वही कहना matter क्या है? matter हुआ रहा है मैं रहा है काम तमाम नहीं? करेक्त ओक ओक करे ला座 करें राम को क्या क्या हुआँ? क्या हुआ ली डॉक्तर बली, मलेशा रिटन चाहिए क्या कहुं को समझ नहीं आ रहा? यहां किसके उसमें दम है किसमें दिल में तुम इतने एक्साइटेट लग रहे हो तो तुम्हारा ही होगा चाहिए लेकिन बात क्या है वो बताइए ने डॉक्टर वो अंदर जो है वो आपका दमाद है नहीं होने वाला है उनका यह क्या है एक अंजानी जगह चोट लगी है और कहानी खत्म हो गई कहानी खत्म मतलब लेफ्स टूट गया राइट फूट गया बीच का मामला बूरा साफ हो गया जरा खोल के बताइए ना डॉक्टर साब कैना यूज यूर लाटी आ लेलो आप इसके वेना डूटी कर सकते ह तुम्हारी बेटी के लिए मुश्किल है वह बेरी बेटी नहीं है यह है अई फिल सो सॉर्ड अमिसर तूर हो अर्यू शोर डॉक्टर मशीन ने ऐसे बताया लेकिन मशीन ठीक ही बताएगी इस बात की क्या गरंटी एक काम करो अपनी बेटी को रूम में भेज दो वो तो ठीक है इना जाना दो तुम रूब जाओ मैं जा सकता हूं क्या जाओ अहे अहां जाने से बहुत आरेस है पापा मुझसे मत पूछो हालात क्या है यह तो समझी गए होगे बस तोना धीरत से काम लो कहीं आप शादी तोड़ने की बात तो नहीं एक दब ठीक का बेटा अब मुझे आग्या दीजिए हट्टा-कट्टा इंसान और क्या हो गया उसके साथ यह कामोगे नहीं है अब कि रहारी की शाधी कैनेसल हो गया मेरे ही बिटे के साथ ऐसा होना था और यह वाबुरा निकोस्तर इस अधूर साहर शाट इस ओक मेरी छोड़ तूस तरह दान्स क्यों कर रहा है क्योंकि मैं खुश हूँ पापा अब कोई परेशानी नहीं बचाना अरे रे ओ माई गॉड लखी सीधा अस्पता ले गया और सरदर्द खतम हो गया इसी की वज़े से सारी प्रॉब्लम थी ओ ये ओ ये ओ ये साब जी क्या है मुझे लगता है साथ से सिन का दिमाग हराब हो गया है वो बद कर अपना है वे ज्यादा हो रहा है कि आई जी की बेटी से रिष्टा तोड़ाने के लिए थाइंक्स क्या का रिष्टा जान बुछ कर तोड़ा है तुमने हमा मैं श्वेता से प्यार करता था और उसे शादी करने के लिए आई जी साब की बेटी से रिष्टा तोड़वाना पड़ा ये प्रॉब्लम लखी को ब मुझे शर्म आती है डॉक्टर से क्या कहलवाया तुने जो भी कहलवाया हो छोड़ो ना प्रॉब्लम सॉल्फ हो गई ना मेरे सवाल का जवाब दे बता क्या कहलवाया था उसने कहा माचिस में अब आग नहीं बचिया मतलब मतलब वही जो तुम सोच रहे हो कि अधिक दरवाने के लिए तुम कैसे और इसनी मिला नहीं मिला है चाहता मैं क्या कहता बोलो ना लड़के में क्या खराबी है क्या लड़का शराब पीता है लड़की बाजी करता है किसी से रिश्वत लेता है कोई भरोसा करता मेरा पूरा डेपार्टमेंट जानता है तुम कैसे ऑफिसर हो वरना कि आई जी खुद यहां आता तुम्हें अपना दामाद बनाने के लिए और वो सब छोड़ना तेरी मेरी नहीं बनती यह शहर का हर एक इनसान जानता है पर घर से बाहर निकालने के वज़ए तुम्हें बैटकर खिला रहा है इस एक रीजन से पता चलता है कि तू अपनी बीवी का कितना ख्याल रुखेगा 24 क्यारेट गोल्ड है यार्दू और इसलिए कोई कमियां है यह नहीं तो जख्मार के यह बहाना बनाया है तेरे खिलाफ कुछ भी कहें ऐसा इंसान हमारे शहर में ढून कर नहीं मिलेगा बात करता है यह क्या है माँ अँटने बारे में मुझे पताकर और मेरे बारे में चानकर कोई रेस शुरू मत का यूँ कि रेस की खोड़ पर लगाउन लगी होती है लेकिन मैं बे लगाउन, मैं बे लगाउन, बे लगाउन लग देग हेलो सर, थोड़ा साइड में अट जा है यह ना, तोड़ा साइड में अट जा है यह ना वे, भाईया के प्यार के वज़े से उस दिन किसी आवेश में मुझे पीड दिया था, मारने के बाद कम से कम यह माधव शिवा रेटी नाम का आद्मी कौन सी तोप है, कोई साधा इंसान नहीं है, वो अभी मरा नहीं है, अस्पतान में ही है, उठकर आएगा और आकर तुझे काट डालेगा, यह नहीं जानदा था के तू, मैं अस्पतान से बाहर आया, तो तेरे बारे में क्या सोच रहा था पता है, शिवा रेटी से कैसे बचना है, कहां बचना है, करके भाग गया होगा, तुझे पकड़ने के लिए कहां का ढूंड़ना होगा, और कितने दिन ढू होकर कैसे घुम रहा है तू, सर, आप हैं कोई, क्या मैं आपको जानता हूं, तू, मुझे नहीं पहचनता, आप यह क्या कह रहे हैं सर, शायद आप से कोई गलत फहिमी हो गई, क्या तू सक में मुझको नहीं जाता है, भॉल, नहीं जानता, देखो अब मजाग बहुत हो च भूल चका हूं, बहतर होगा, तुम भी भूल जाओ, यही बात मैं ने तेरे घर आकर तेरे बाप से भी करें, तुझे बताया नहीं है, नया दुश्मन मत बना, शिवा, तू किसी अंजान इंसान से क्यों दुश्मन ही मोल ले रहा है, तेरी लाइफ अलग है, मेरी लाइफ पब्लिक में खबर है कि किसी ने शिवा रेड़ी पर हमला किया और उसे बहुत मारा पीटा, किसी को कोई पकी खबर नहीं है, अब तू पब्लिक में कहेगा कि मैंने मारा है, तो मैं तो हीरो बना रहे, बेकार में मुझ पर अगर फोकस आ गया, तो हीरो मैं बन जाओंगा, जो तुझे महंगा पड़ेगा, आपको मिलने के बाद भी वो अब तक जिन्दा कैसे है, उसे क्यों छोड़ दिया, क्यों छोड़ दिया उसे, बापा, बापा बताओ बापा, उसने मुझे मारा इस लिए नहीं पर आपने उसे जिन्दा जोड़ दिया, इस पर मुझे आज पता खरने का बद कर रहा है। शिवा, शिवा, शिवा.. पताओ बापा! शिवा.. कितना इयो खुस्सा है न… बहुत तकलीफ हुई न? मेरे दिल मे भी घुस्से की आग चल रही है। मेरे बेटे की पिठाई करके, मेरे ही सामने बैठ कर, मुझे ये वार्निंग देकर गया है वो इससे मेरा खून खौल उठा है मैं उसे उसी वक्त मार देता लेकिन क्या तुम इससे खुश होते नहीं, उससे तुम्हारे हाथों मरना होगा उसे मारने से पहले उसकी हिम्मत, उसकी अकाड, उसका खमन उसे खतम करना होगा और यह काम तू कहएगा उसकी वजह से तेरे मंतری बनने का सबना पूरा नहीं हो पाया बेटा पहले उसे पूरा करो उस पर वार करने वाला घुंडा शिवा रडड़ी नहीं होना चाहिए बलकि मंतری शिवा रड़ी होना चाहिए तब तक उसे बली के बकरे की तरह पलने थे, साप के फन को कुचलने से पहले उसे तिल-तिल करके तड़ पाएंगे, तब आएगा मजा, हाँ बापा, उसे कुछ रहने दो, अच्छाए जितने खेल, खेलने हो, खेलने दो, एंजॉय करने दो, मजे लेने दो, उसकी जुन्द मैं माधव शिवा रेटी शबत लेता हूँ, के इस राज्य के राज्यमंत्री के रूप में, अपनी पूरी निष्ठा से, मेरे बेटे को MLC कोटे में मिनिस्टर बनाना है, एलेक्शन में खड़े हुए बिना और बिना जीते आप लोग मिनिस्टर नहीं बनते गया, उसी त के रिए न्याय का काम करूँगा, इश्वर को साक्षी बानकर मैं शबत लेता हूँ, मेधा वी शिवा रेटी को पार्टे के वरिष्ट मेता उन्हें राज्यमंत्री पत की कुष्टे हुए, अब तेरी प्रजा ही मेरा भगवान है, अब अब अब, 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 पावर में आने का मज्या ही कुछ आरहें पापा, तेरी चापूरी हुई ना, अब भूख लग रही है भापा, भूख लगी है, जा मिटा ले, गटित सच्जाई को इस प्रोग्राम के द्वारा पब्लिक के सामने लाकर हमने सभी को नहीं मंतरन दे दिया हैं सिर्फ तुम्हारे डिपार्क्मेंट को छोड़ कर और आखिर में उनकी लाश मिली मुझे जिन पर शक है अगर मैं उनके नाम बताऊंगी तो शायद मुझे नियाय मिल जाएगा ये सोच कर मैं एक ऑफिसर के पास कई लेकिन उन्होंने बेना संकोच के बोलो ऑफिसर ने कहा कि मैं इंक्वाइरी करूंगा जरूर लेकिन बदले में मुझे क्या मिलेगा ये ये कहकर मेरे साथ बत्तमीजी की अपने गेस्टाउस भी आने के लिए कहा उन्होंने धमकी दी कि अगर मैंने उनकी बात नहीं मानी तो मेरा किसी और से अवैच संबंद बताकर और मुझे मेरे ही पती का कातिल बताकर मुझे पर केस कर देंगे तुम क्या उस ओफिसर का नाम बता सकती हो उसका नाम है बताओ एसी पी राम उस नीच को कड़ी से कड़ी सजा दीजिए वाट इसके बाद तुम मुझे सिंदा नहीं छोड़ेगा इससे अचा है कि मैं जहर पीकर खुदात्मात्या कर लूँ लगों को सजा मिलना बहुत जरूरी है तब ही समात साफ हुपाएगा किस ने दिया उसे पुलीस का कावु तुरंट सस्पेंट करके मुझ पर कालिक बोट कर उसे जड़क पर घुमाना चाहिए तो ने लड़कियों को होटल में पकटते थे उनसे विए उसका कनेक्शन था स वो हरेक बिल्दर से कमिशन खाता है सर यह क्या एलिगेशन से हैं अब वरी सॉरी मिस्टर रांग यूर सस्पेंड़न अब है हम आखियो नींठ मुझ पर हो बीजिए जय दिरुए दिरुए यहां झाल तो नीड़ता की लिए कशन एल्यों के जिस फासिए ने खिर ठाज हम एधिक आखिए आखिए हम एधिक आखिए कि एद्टिन उव्यों के एड़क होगतलि ब एज़ दुदे मेर जो इज़ जो एज़ किया में सेरे रत इससा अइड है प्रभत है अर्म पाँ प्रमी बाट हैं अर्मी जड़तो है! मावव तू कुछ मत बोला तू क्या है हम सब जानते हैं तू क्या है हम सब जानते हैं बुल्डोजर चला जाकर रहा है उपर से ओर्डर मिले है मुनिस्पल रूल के हिसाब से साथ फीट रोड है और आपने इल्लीगल कब्जा किया हुआ है हमारे पास सारे पेपर से और हमें कोई नोटिस विदी मिला यह क्या है आपने रिसीव किया है इस पर आपका साइन दिये कोई जाल बुछ कर कर वा रहा है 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 सबत कीजी सब सब बहुत मेरत से बनाया सब तुम रास्ते पर आजाएगे सब आप रुक जाएए वसे एक घंटा रुक जाएए यह काम आप जिसकी ओर्डर पर कर रहे हैं मैं उनहीं से फोन करवाऊंगा दो घंटे का टाइम लेलो और जाएगर फोन करवाऊ शिमारेंडे आजया आजया खूँ मुझे अजयन्टि शिवा रेडी थ所以呢 शिवा रेर अक व्लैक किले केलने प् looked after शिवा ररेंडे नहीं जा सकते थू今 सलोरा है यह आने दो कि जिशा अं पिशीवा बॉत पिश्ट आयगा तु कॉन हो भाय तु कॉन भो भाई तुम किसी पार्टी से हो क्या अगर कोई प्रॉब्लेम हो तो औफिस आजाना ओके यहे जाने फृत लूट से गुंट्प्रश्ट गर्दी मैंने अपने पापा से सीखिए और रैजनीति मैंने तुम से सीखिये सिर्फ तेरी फैमिली है, हमारी फैमिली नहीं है अरे हाँ, फैमिली, अरे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो भाई वहाँ पर तो असली प्रॉब्लेम हुई है, स्तार अरे जाओ देखो वहाँ पर क्या हो रहा है कि जीप ले जाने वाला और कोई नहीं तुम्हारा भाई था मेरा भाई तुम पर भरोसा करके मैंने गलती की तुमने भी धोखा दिया सच कह रहा हूं मुझे नहीं पता दो रहने दो राम मुझे कोई सफाई मत दो अब और अपने भाई को बचाने की कोशिश मत करो मेरा बेटा उस दिन नहीं मरा था आज मरा है तुम हरी वजह से मर गया तुम हो उसके कातिल जीप उस दिन तु ही ले गया था जीप तु ही ले गया था या नहीं नहीं पता है उसमें क्या था शिवारेटी के सारे काले कार नामों के सबूत है इस जीप में है सच्चाई क्या है तु नहीं जानता शिवारेटी तुझे मारना चाहता था इसलिए मैंने मारा उसे उसी का बदला लेने के लिए सब कर रा है मानता जीप वर गलत बात थी लेकिन वो मार देता तुझे जिस दिन पर और मेरी इज्ट जाने की वजद इंट नहीं है मेरी गल्ती नहीं है या मेरे गल्ती參ug Không क्यों प्यूत कर और इपनी गल्ती को तुब नहीं है बड़ा दोका दिया और दोका दोका और अपनी घॉट्नck नहीं भाई, मैं तेरी परच्छाई भी आम लोगों पर नहीं परनी चाहिए निकल जा अरी, तुमें क्या हुआ? अरी, सभलो आपने आपको अरी, अरी, निकला हुआ आपको प्रच्छाई अर्च्छाई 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 और रहाँ पर नहीं नहीं पर दो एस बुलाना अख कॉल मी कॉल मी मंत्री या भिर मुख्य मंत्री हाहा हाहँ मेरे लखी फेलो यार यही अगर गुंड़ा शिवारेटगी होता तो कब का तुम बर चुका होता तुम्ड़ा कर दी यह दें गार्दी में क्या एक फटका मारा जान निकर जाती लेकिन 24 hours में एक फैमिली फिनिश 24 hours में एक पुलिस वाले की जिंदगी फिनिश 24 hours में लिगली बनाया घरगोल 24 hours में तेरी जिंदगी भी उल्टी लटक गई यही होता है पावर का मज़ा मज़ा इस शिवा रेडी पावर। पावर के पावर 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 के के अब तुम उझसे जुड़ गया है रेस शुरू कर दी है तुने माधव शिवा रेडी नाइस नेम तु भी मेरी तरह पागल है यह तो चलुक्त हम दोनों रेस में दोड़ते हैं तुम्हारे लोगों में मैं किसको मारूंगा कब मारूंगा कैसे मारूंगा मुझे भी नहीं पता पर मुझे तुम रोको की रोक के दिखा अब बचालो उनके मरने के बाद तेरी ही मौत है यह संबलकर शिवा रेटी रेटी अंकल अपने बेटे को संभालना कर इसे कुछ हुआ तो आपकी करता नुड़ा दूगा बावर मंत्री सड़क बहुत खराब है सीट बेल्ट लगा लेना जल्दबाजी में इसे उठा मत लेना मंदिर में हजार नारियल चड़ा हुआ इसे जिन्दा रखना भगवान इसकी जान अब आप नहीं लोगे इसकी जान लेगा ये लगे इससा लबागरे बारिश अब बारिश आगई संबलकर ड्राइब करना रहे है अपी ज़ने अब प्रक औरना तेरी पॉलिटिकल पावर को ये बेल अगाम भुड़ा अपनी होर्स पावर से मारे चोटे बाई चोटे बाई बाबरे ओ मैं गॉड़ अब मैं गाउं जा सकता हूं मिनिस्टर पूरी फैमिली को क्लीन पोल कर दो कि अब अब कि कि उनलों को सिदा यहां से समचान पहो जाने का था अरे यह क्या हो गया अरे यह क्या हो गया अरे तरवास खोड़ो अरे तोर से चलाओ रुडाजे उन्हें अरे वरे वर्चवाचा अरे पाचेवाचा अर्वड़गो अरुड़ हाँ ऑफ इस अंतर पासा भॉड़ो तोर तंप प्रपशब कंचे, माइ करते हैं? Oh my God! इंस्पेक्टर लखी के एरिया में रावडी सर्भ यह पुलिस ओफिसर कैसे है छोड़े भाई अरे बाप अरे बाप ओ माई गॉड स्टार्ट बड़ी अरुड सुरू करो अरे चल रहा है अरे चल दो मशीट आओ प्रॉट अरुड़े भॉड़े ऑँ अरुड़े रख भाई डोक्तर इसे क्या हुआ है श्या है अलुक्मिया केतनिस पुलासिस था चैमर अल-च्जद 8-4-4, it's a finally, blood cancer. एक यालावा, चार लड़कियों काथ गुमने पर होनी बीमानी है ना? ने, ने, या लवेरिया. ये किस स्टेज पर है, दॉक्टर? अखरी स्टेज पर हूँ. तरे मेरे छोटी भाई अस्दामत पोल. अरे, डॉक्टर, चाहे कुछ भी हो जाए, मेरे भाई को बचा रो, डॉक्टर. आप जाए. ओ, शिट. ओ, राजा, तुम्हारे दिये ग्रेडिट से, हाई कमांड मुझे हो मिनिस्टर बना दिया, बले इस राजी को बेचना पड़े, मैं तुम्हारे कर्स चुटाओंगा. हेलो, युनो, वी आर जहकास, मत कर बकवास, आइम स्पेशलिस्ट आफ दिस, बचना मुश्किल है, मेरे राजा को बचाने का और कोई चांस नहीं है, अनली टू देज, उनकी कोई इच्छा है, तो पूरी करके भेज़ दो, हे बगवान, राजा, इन दो दिनों में तुम् में जोर लगेगा, जल्दी मर जाएगा, नहीं मर ने दूगा, आखरी इच्छा पूरी होने से पहले, नहीं मर ने दूगा, तुम्हारी आखरी इच्छा क्या है, बताओ मुझे राजा, बताओ ना राजा, हमारे देश को क्रांती की जरूरत है, सर, सोचा था, पुलीस कर में सब कुछ ठीक कर दूगा, अगे बोलो, मेरी आखरीच्छा है, कि इस इंदगी में पुलीस ओफिसर बन जाओ सर, मेम बें लेकिन 24 आञे, तुम पुलीस ओफिसर कैसे बनोंगे, आयययययय announcement, कुछ जाओ, फैकन्स झानं कर वी अर्म पर दूगा, बताओ एबने, तु जा पर रोगस नहीं? उसके बोडाइस का सब्सक्राइब देला चार्ण आ. दो आपिसे शाएथ आपने दिली बें अपने एक निमा कार्या था. उसके एक दिन के आयशे भंडिक को फॉरा कर लिया था. मैंने के टीवी पर अचा का रिष्ट के लिए था. और उसके पुरागुरी का पितरा ना उपिट्री पराया था इतना यह क्यों कुछे भी तो डॉक्टर बनाया ना जैसे आपको मितो अई राजा तो आध्या डिलाक्स राजा एक दिन कर घ्रक्स काई तो मैं हो मिनस्टर को ऑदा है तुम दो में और सिभर गए प्रेंड नंबर करेंटव कर अब यह मैं सीकरेटली त्ययार किया वैपन है आपकी मर्सी हो या ना हो इस वैपन को इसकी इतनी आउकात नहीं हैं अपने आपको देखो ये पेठ है ये तर्मूज है ओम मिनिस्टर के बात नहीं मानोगे तुम ओके सार, ओके एनी डाउट्स? 48 आर्स तुम सिर्फ एक मामूली पुलीस ओफिसर नहीं रहे तुम एक होम मिनिस्टर बन चुके हो एंचायर डिपार्टमेंट लेकी को ही फॉलो गरेगा और कुछ चाहिए क्या सर, सर मुझे एक फ्रस्टेटेड़ पुलीस ओफिसर्स की एक स्पेशल टीम चाहिए सर इतनी सी बात ग्रांटेड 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 तुमारे ओर्डर्स अगर कुईमान ने सिंकार करता है तो इनसे उसकी बैंट जा दो दो दिन है तुमारे पास जो मन में आता है कर सकते हो राचा मैं तुम्हे बस दो दिन के लिए खुश देखना चाहता हूँ सर एक बॉल फैकनी रह गई सर अहांता फैक अटालिस घंटों तक मेरे लिए इस दुनिया से कॉंटाक छोड़कर एक चंड़ी यज्य कीजिए सर तो मेरे बचने के चांजिस वन परसेंट से बढ़ जाएंगे मेरे लिए इतना तो कर देंगे ना सर प्लीज सर यज्य शुरू हो गया है जा कर लोगों की सिवा करो अब 18 घंटों तक मैं ना किसी को दिखाई दूगा और ना ही किसी को सुनाई दूगा फूजा स्टार्ट हरी राम, हरी राम, राम, राम इन 48 घंटों के लिए आप खुद अपने भौस हैं अगर मैं 48 घंटों के लिए आपको सारी पावस दूटों क्या करेंगे देकर तो देखिये सर जीए सर मुझे तो यह लोग भी बसंदा है मुझ से ज्यादा तो इन है उस पर गुस्सा आ रहा है उस शिवारेड्टी को मसल दूँगा मसल दूँगा मसल दूँगा मसल दूँगा चीछी की तरह मसल दूँगा नो मोर डिसकेशन सर बिल्कुल सही टागेट दिया है सार उस शिवा रिडी को धोड़ा धोड़ा कर पूरे शहर के सामने मारूंगा उसके इल्लीगल धंदों को तबार कर दूंगा सार को दूनियुटाइजुटाइज सम्धाव कहने से विफखा वेमें टेल मी किसी को रंगे हातों पकलो तो नेताओं का प्रेशर चिल्ली में कैंग रेप करने वालों को स्दा देने के बजाए उनसे पात्चीत किया जा रहा है कि प्रस्टेशन प्रस्टेशन नहीं होगा तो पावर दी, चुटकी, चुटकी बजा के सब की बेंट बजा दूंगा अब हो को? पांडे, किल बिल पांडे आज ड्यूटी बराने की वज़े क्या है? शीवा रेड़ी का फैसला जो करना है उसका फैसला करने में मुझे बहुत कुशी है थी मी टू किल बिल अगेट ओन! हमारा टागेट सिर्फ शीवा रेड़ी है जब तक उसकी जड़े खोदना लूम हमारी पोर्स नहीं रुकेगी Yes, Sir! किसी की बात नहीं सुनेगी Yes, Sir! We don't hear anybody's order Oh my God! बांडे, बांडे, बांडे बांडे, बांडे, बांडे खिल बांडे, बांडे Sir! सब को औरेस कर लो यह स्पेशल कप्रे स्पेशल टीम है स्पेशली मैंने डिजाइन किया आप भी एक पैलो, Sir? मस्त लगा आइडिया Thank you very much सब के लिए जीप में जागा कम पढ़ रही है, Sir! एक को छोड़ दो! No! Oh my God! उने तो इन्हें उपर पहुंचा दिया उसमें क्या गया, Sir? बस गिंती के चार बुलेट्स एक्स्ट्रालगिस थी थोड़ा स्यादा हो रहा है, भाई आप तो हैना, Sir? ओन ड्यूटी ऑफिसर के गिरेबान पर हाट डालने से क्या होता है, किल्विन? हमारे ऑफिसर की बेज़िती! अरेस्टे भाईया अंदर रहेंगे, तो ही हम ड्यूटी ठीक से कर पाएंगे भाईया? शिवा रेड़ी से जुड़े सारे काले धंदों पर हम रेड करेंगे, सारे एक साथ होंगे सर्, यह शिवा रेड़ी का अलिका है स्टेट में शिवा रेड़ी के बहुत सारी लिगल कारोबार चल रहे हैं जिने रोकने की किसी में हिम्मत नहीं है, Sir मुझे तो सिर्फ दोती नहीं मालूम है, जो मैं आपको बता दूँगा बाकी कैसे पता लगाया चाए उसी से बुलवा ले उससे ही बुलवा लेंगे, पर कैसे ही अटाक कौनो तुम लोग गुड अटाक अटाक ओ मैं गॉड फ्रस्टेशन सार फ्रस्टेशन कौन है तुम लोग स्पेशल रापिड फोर्स अटा यह फैक्ट्री किसकी है, पनिस्टर श्रीवा रेडी की यह श्रीवा रेडी कहेगा तो इमानगा सर, मुझे आपका प्लैन कुछ समझ नहीं है केल बिल पांडे स्पेशल ओफिसर कौन है वो फोन दो उसको जरा सर सर यह फैक्टरी हापकी है सर आवे गवो पूरी फैक्टरी मेरी ही है सर मुझे तो पता यह नहीं था तुम कौन हो आवे डालने वाले सेंट्रल सिingoी और इंपक्रो सर स्पेशल रिफिड फोस ऐसार मथलब आप i was ring हम बने नहीं पता था सर नेक्स अटाग नची दवाई एक्सपोर्ट करता है सर यह गोडाउन मिनिश्टर किवारी का है अबने मोशन पर कंट्रोल लाओ किल बिल अरे वो किसकी है यह जानकर रेड मौरा ओफिस है शिवारेडी सर यह फैक्टरी भी आप ही किया है हाँ वो भी मेरी एक्स्ट्रीमी सॉरी सर उसने तिवारी कहा ना इसलिए कंफूशन हो गया यह शिवारेडी किया नेक्स अटाग पागल क्या कर रहा है तू यू बलड़ी रासकान पर यह भी आपकी फैक्टरी है सर आ मेरी है मेरी है मेरी है मेरी है एक किल बिल पागल है क्या फेर से शिवारेडी की फैक्टरी में लेकर आगया सर हमें जैसी लिस्ट मिलिया उसी साब से रेड मार रहे है इसमें से कौन सी आपकी हमें नहीं पता तो फिर उसमें मैं क्या कर सकता हो काम कीजिए ना अब अब अपनी प्रॉपर्टी की पूरी लिस्ट पनाइगे हम बहुत कदम भी नहीं राखेंगे हाँ आइडिया अच्छा है तुम आगर लिस्ट लेकर जाओ आजाओ आजाओ अजाओ दी आक्षण अच्छा है अच्छा है अच्छा हाँ प्रॉपर्टा दी लेकर भी लेस्ट ने तो आगर। तुम हो Special Officer ? तुम शिवा रेडी हो तुम शिवा रेडी हो ए तु इत्तू सा है और मेरे बॉस गोग्या तोचराय मिस हो गया क्या शिपर दिया है बुलेट दिखने में मेरे जैसे दिखते घुसने के बाद गहरा ही दिखती है और गुसा मत दिलाओ पूरी तरह खतम हो लिस्ट तुम्हारा स्टाइल मुझे पसंद आया लिस्ट देदो भई संबल कर देखना है है पी दिवाली उसके लिए तो अभी टाइम है ना आपके लिए जल्दी आने वाली है इसका फ्रंट देखो तो मुंसिपालिटी बैक देखो तो वस्पस्ट ना रेखो ये स्पेशल ओफिसर कैसे हो सकता है मुझे बुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं वो टाइम बाम हूँ जिसके फटने का कोई टाइम नहीं है डूट 0 Operators, सभी चैनल्स को फोङो करो. Contact the Media immediately Hello आपने चानल्स कडिया भी बढ़ाना चाहते हो? मीडिया का पावर कैया दिखाना चाहते हो? येस अब कोर्स देन फॉल्लो उस आपको उन है? स्पेशल अफिसर चाउज ये पैक्टरी शिवारेटिकी है यह नगली शाराफ बनाई चाहती है येस अच्छाए एए दुम्रों प्रिसे आ गए तेरी बेंड बजाने आए बच्चू ये क्या लगा रखा है ये फेक्री शिवा रेडी की है जो वो तीवारी के नाम से चला रहे थे हाग लगा देगे राज्य में स्पेशल टीम की हल्चर पावर क्या होता है आप पता है ये ख़वर मिली कि ड्रग्स की स्मांगलिंग में ये शामिल था हम शिवारेडी के लिए काम करते हैं उडा दो आप बिलिस्टर में इधावि शिवारेडी दोरा चला ऐसा तैक्री में पाई गई नकली शराव रेड करके फैक्री को सीज खकी अप्सेशल टीम और उनकी दूसरी पैक्री में नकली दवायां की बरामत मीं शिवारेटी के सारे काले काना में सामने आ रहे हैं वो जन्ता का सेवक है या देश को ही आप पात मीद लाकिन या भी अप्डेट के लिए बने रही हमारे साथ मेरी फैक्टरियाँ, हरे क्या हुआ रहा है? भाई ये पुराकाम किभिल पंडे का है वो लगाता हूं से शिवा रेटी को या आप लोग शिवा रेटी से कुछ पूछना चाहते हैं जब शुरू हो जाईए लिस्ट ले जाकर मेरी फैक्ट्रियों कि वाट लगा दी आप अब यह सारी इलिगल पैक्ट्रिया आपी किया अब एक अधे का था ना वह सारी फैक्ट् शिवा रेटी से तुराइए वोई फोन मतले ना सब फोन टाप हो रहा है यह सारी वेपन्स एडमांस थें सर एक्सचेंज तसी मिर्क विल्ड ये के कंस्ट्च्प्छा थैशन साइच्छ अप्की अधे आप किया इल लीकल कंस्ट्च्प्छुों व Kramp कि अरो टो हिंद तुमां ना पॉलिस कश्या और इंहandra बुर्टों को तुने बनाया हमार, शागर में बनाया तुने खमार बेलगाम, बेलगाम, बेलगाम है, लखी तरे सर बेलगाम है बेलगाम, बेलगाम, बेलगाम है, लकी सब्छाने वाले किल्विलपांडे, तिंगम का नया अस्तार है किल्विलपांडे जुरू किया आपरेशन देखो, इनका सुपरेशन सब को देता सा इस वचलव की सरे से अब अगला आटक करो इस अवतार से पैमेने यहां तकी मिनिस्टर भी दरे हैं यह सारे बैग यहां से बहार निकाल दो यहां से कुछ भी नहीं है तुम लोगों के पास जो हत्यार है उन्हें भारा मिनिस्टर के घर में गयर कानूनी हत्यार कैची टीटि टीटि येस येस राजनिती के गुरु माने जाने वाले शिवा रेडी बैमान निकले पोलिस अबसर राम को सस्पेंड करने के लिए ये ने ओर रत को वनाया तरिया। उस और रत का अस्ति यहरा अब सबके सामने आ गया ळाहे। मुझे इस काम के लिए शेशल में लिए थे स्वाटी खेरिटि की पिता अब्जि रेडी को भी इस पेशर इनी भरताया की। बदू गरतलू अट पकरा क्कॉस हुआ होप म कनिस्टर मै अरिह होप सिवा कर hippie एह होई क्या हो रहा है कुछ ओधह है क्या होगा सइठ तुमने किसी स्पेशल ऑफिसर को ال मैं को विश्वाला वोई कैंसर पेशेंट है सर रजा की सिवा करेंगा सूचकर पर्मिशन देदी अरे सर ये क्या कर रहे है शिवा एडी को टार्गेट करके सकी बजा रहा है वो तुम्हारे जैसे बेकार नेता जब हमारे सर पे होते हैं तो हमारी ऐसी हालत हो जाती है ड्यूटी पर होते हुए भी तुम लोग हमें कमजोर कर देते हो उसने भले धोका दिया हो लेकिन उसने कि बखो भी ने भाई है पुलिस की पावर क्या होती या बता उसने अब आप अपनी कुर्सी सवालो सुबहें तक तो वह सब साफ कर देगा तो फिर आप उसे रोकेगा कौन इस तरह के मुश्किल पर हालात में उससे रोकने की हिम्मद सिर्फ तुझ में है बाई सर्फ मेरे उसके बीच कोई संबन नहीं है अरे बंद करो अपना फैमेली ड्रावा एक की बजाने के बीचे वो पूरे स्टेट को हिला रहा है मीटर की बात हुई थी वो किलो मीडियो तक आग लगा रहा है तुम्हारी को रिस्पोंसिबिलिटी है कि नहीं तुम्हें मैं फूल पावर पार्टी ने सस्पेंच कर दिया है बता नहीं चल पाया इसके पीछे कौन है कौन है वो सला कौन है वो सला कौन है वो अन्दर है वो हां तुम्हारी धरकन में है वो इस आवाज को सुनो विजूल तुम्हे खुद दिखाई देगा तुम्हे सुनाई देगा क्लोज योर आइस लो सुनो ॥ूच॥ राक्चे राक्चे ॥ूच्व राक्चे एलेक्षन की तुम मिनिश्टर कैसे बना वाह प्लीश औफिसर बना तोो गी एसा हुँ सर हमेशा तो यह गवर्मेंट मिशन नहीं था सर नो मेरा परस्टनल बदले का मिशन था मेलो रे मैं भी कितना बड़ा कदा कुटा कमी ना हूँ अरे मुझे माफ करते रे मंत्री शिवा रेंडी को तुने फिर से गुर्णा शिवा रेंडी बना दिया है रे यह पुंदा शिवा रेंडी का फावर और भे और बोला ना की यथ यह माला रेंडी का माली का बसे Erde यहाँ खाल खाल नए करेक्ट है यार मेरा टाइम यह हो गया अब तक तो पुलीज बे मुझे ढून रही होगा अरे वैसे तु कैसे है लखी चीटिंग है अच्छा तुझे अरेस्ट करने के बाद मेरा मिशन कंप्लीट होगा मेरा इगो साटस्पाय होगा को मैं गॉर्ड को वह सबको बेवकूफ बना दिया शिट सबको चीट करके पूरे शहर का नक्षा बदल दिया उसने अब नहीं चुड़ूंगा उसे यहां सरकार एक इमानदार ओफिसर को क्या जवाब देगी आपने दोबारा वापिस जॉइंग क्यूं किया है यह सब सरकार आपसे करबार ही है यह आपका सैफ अजेंटा है आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे लग्की तुने सिर्फ मुझे ने छेडा सीम को होम मिनिस्टर को पुलिस वालों को गवर्मेंट को भी छेडा है यूर फिनिश्ट नमस्कार सीम साब लग्की अब तुरी लग गई तुमने इतना सक्किया कुछी घंटों में पूरी गवर्मेंट को ही ला दिया सीम को अपने सामने लाकर खड़ा कर दिया तुम्हारी वजह से जमझ में नहीं आ रहा है कहां जाकर मुझ पाऊं यहां कोई बात्चित नहीं ह होगी कि तुछ पर बरोशा करकर तुझे आगे कर दी और तुन्हें मेरी फिचे चुरा घौम दिया सीम साफ मुझे छोड़ दूं तूम चुपर रहा है हृए तुझे पता है तुने कितना बड़ा क्राइम किया इसके लिए तुझे उम्रकाद होगी देसने जो क्राइम कि अगर आप पर्मिशन दे तो मैं मीडिया को बताना चाहता हूं कि इसने क्या किया है इसके कर्दूद सबको बताओ सर बाहर जो लोग खड़ें वो समझते कि सीम साब ने बहुत अच्छा काम किया है क्या मैं उनसे कहूं कि ये सीम साब का काम नहीं था इसका दिमाग खरावा और इसने गौर्मेंट को चीट करके ये सब किया मीडिया से ये कह दूँ सर ओ मिनिस्टर ने ही पुलिस डिपार्टमेंट से ये काम करवाया ये सब कह रहा है हम सब बेवकूफ हैं, बेअकल हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं इसलिए ये जिम्मेदारी उठाई एक कामन मैन ने और उसने हम सब को दूखा दे कर ये काम किया ऐसा बता दो मैं गया सर बाहर जो पबलिक खड़ी है, वो कह रही कि अगले एलेक्शन में भी वोट इसी गवर्मेंट को देगी मैं बाहर जाकर कह दूँ कि ये काम इस गवर्मेंट ने नहीं किया बता दो क्या सर किसी और कवर्मेंट ने जो काम नहीं किया किसी कवर्मेंट ने खर दिखाया आ यह पप्लिक यह कियारीन hice शीज खंते में अगर इस सरकार ने इतना कुछ किया है तो सोची अग्लें पा इसालाहों में कित्नी उंक शर्क ांणी कर सकती है मैं जाता हूं मेरे भाई ने गलत काम किया है येस इसका चुना रास्ता गलत था लेकिन ये सही है इस राइट लकिन यौर राइट तो ने कोई गलती नहीं किया है सिर्फ आज नहीं है मेरा भाई हमेशा से राइट था मेरे भाई ने ही चीट करके ये काम किया है मैं ये बात बीडिया के सामने गर्व से कहूंगा आजाए कि कहां लेकर जा रहे हो इसे किसने अपॉइंट किया है भूल गये तुम मैंने मतलब मेरी गवर्मेंट का लिया हुआ फैसला था येस किस कमीन ने कहा के तुमने गल्ती की तुमने तो रोका लेकिन ये मीडिया को नहीं पता तुम सब दोगले हो मुझे नहीं चाहिए वाई मैंने पावस को अपने हाथ में लिया इसलिए ये सब कर पाया मेरे भाया की तरह सिंसियर ड्यूटी करने वाले पूलिस ओफिसर्स को एक बार फ्रीडम दे कर देखिये रिजल्ट इससे पचास कुना स्यादा होगा तुम मामुली इंसान नहीं हो राजा आप भी कौन कि मुझे कुछ चुलाई ने दिया बेचारा बहरा है छोड़ दो इसा तो पीछे के रास्ते भाग जाओ कड़ी खोलो इसके जल्दी जाओ राजा पेवागोशा कि अगा क्याнымиwyड यहाँ, कपिल्विल पांदे के जितनी वीतारेख पेरे उटने घंमा holyVeels भांदे आपके सवालों का जवाब मैं नहीं दूंगा बस मुझे जो कहारा है वो कहकर रहूंगा मुझे जो कहना है कभी कोई भी क्राइम हो तो प्रोटेक्ट लिय।हारल आप लोगों से बड़ा कोई नहीं है यहाँ अन्याय का सामना कीचिए और हम जैसे पुलिस वालों के मदद कीचिए चिल बिल बांडे तो फिर मेरे डाड़ी? फिल्म देखाएंगे ना?